आप सभी को अहोई अष्टमी व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको अहोई अष्टमी यानी कि होई आठवें व्रत की बहुत ही सरल और पारंपरिक विधि बताऊंगी। तो देखिए, अहोई अष्टमी व्रत कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली अष्टमी तिथि को मनाई जाती है, यानी करवा चौथ से ठीक आठ दिन बाद अहोई अष्टमी मनाई जाती है। तो सबसे पहले तो जिस जगह पर भी आप पूजा करेंगे उसे साफ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम हल्दी डालकर थोड़ा सा जल डालेंगे और हल्दी से लीप लेंगे, या फिर आप हल्दी से यहाँ पर स्वास्तिक बना लेंगे। पहले के लोग चौकी लगाकर पूजा नहीं करते थे, इसी तरह से जमीन को शुद्ध करके जमीन पर ही पूजा कर लेते थे। तो यहाँ पर हमने स्वास्तिक बना लिया है हल्दी से। अब हम दीवार पर अहोई अष्टमी माता का चित्र लगा देंगे। आप चित्र लगा सकते हैं या जो फोटो आती है गत्ते वाली वो भी आप रख सकते हैं। अब हमें दो घड़ रखनी है, तो दो घड़ के लिए दो मिट्टी के घड़े हमें लेने होते हैं। दो घड़ों को जब ऊपर नीचे रखते हैं तो उसको दो घड़ कहते हैं। अब ये दो घड़े हमने ले लिए हैं। अब देखिए, आप जब भी अहोई अष्टमी की पूजा करें ना, तो ऐसी जगह पर पूजा करें जहां पर आपको इसे हटाना ना पड़े दिवाली तक, क्योंकि जो ये दो घड़ रखी जाएगी इसको दिवाली तक फिर नहीं हटाना है। किसी किसी के यहाँ पर छोटी दिवाली के दिन उठाते हैं, किसी के यहाँ पर दिवाली के दिन और किसी के यहाँ पर भाई दूज के दिन इसे हटाया जाता है। तो कोई भी ऐसी जगह जहाँ पर ज्यादा डिस्टर्बेंस ना हो, आराम से जहाँ आप पूजा कर पाए वहां पर आप इनको रख दीजिएगा। और अगर आप दोनों मिट्टी के घड़े ना लेना चाहें तो एक घड़ा मिट्टी का और एक लोटा आप ले सकते हैं, इससे भी दो घड़ बन जाएगी। या तो एक ये घड़ा आप ले लीजिए मिट्टी का और एक जो करवा चौथ वाला करवा है वो आप ले सकते हैं। एक मिट्टी का नया घड़ा लेना जरूरी है। तो यहाँ पर मैंने दोनों घड़े ले लिए हैं। अब एक में मैं जल भर लूंगी और एक में अनाज भर लूंगी। देखिए, ज्यादातर लोगों के यहाँ एक में जल भरा जाता है और एक में अनाज भरा जाता है। तो मैंने यहाँ पर एक में अनाज भर लिया है, एक में जल भर लिया है। पूरा कंठ तक हमें इनको भरना है। उसके बाद इनके कंठ पर हम मोली बांध देंगे। जब भी आप कोई भी कलश, कोई भी घड़ा रखें ना, तो उस पर आप मोली जरूर बांधें, क्योंकि मोली बांधने के बाद ही कलश पूर्ण होता है। तो यहाँ पर देखिए, इस तरह से हम दोनों के कंठ पर कलावा यानी मोली बांध देंगे। और देखिए, अनाज में आप कोई भी अनाज ले सकते हैं, चावल, गेहूं, बाजरा, कोई भी अनाज ले सकते हैं। और अगर इतना अनाज आप ना लेना चाहें तो दोनों में जल भर लीजिए, अनाज थोड़ा सा इनके पास रख दीजिए। तो इस तरह से हमें अपनी जो कमोई है, जो घड़े हैं, वो तैयार कर लेने हैं। लोकल भाषा में इन घड़ों को कमोई कहते हैं। जो घड़े हमने भरे हैं उनको अहोई माता के सीधे हाथ की तरफ हम ऊपर नीचे दो घड़ के रूप में रख देंगे और अच्छे से हमें इन्हें रखना है, हिलने नहीं चाहिए ये, क्योंकि दिवाली तक ये रखे रहेंगे। तो आप चाहें तो इनके नीचे कुछ लगा सकते हैं ताकि ये हिले ना। मैंने जो ये घड़े रखे हैं इनका बैलेंस ठीक है, तो मुझे लगाने की जरूरत नहीं है। बाकी अगर आपको लगे कि बैलेंस ठीक नहीं है तो आप कुछ भी इनके नीचे लगा सकते हैं।
अब जो दो घड़ हमने रखी है उनको हम तिलक कर देंगे, दो घड़ पर हम स्वास्तिक बना देंगे। उसके बाद हमें शाहू माता चाहिए होगी। तो देखिए शाहू माता की मूर्ति आती है, गाय होती है, ये गाय के रूप में होती है शाहू माता और इनके बछड़े बने हुए होते हैं। तो ये मूर्ति चांदी की होती है, सुनार के यहाँ पर आसानी से मिल जाती है। इसमें घर में जितने भी बेटे होते हैं उनके नाम के मोती डलवाए जाते हैं। जो माला है इसको हम जो दोघड़ हमने रखी है उन्हीं को पहना देंगे और दोघड़ को हम ढक्कन से ढक देंगे। तो देखिए इस तरह से माला हम पहना देंगे। और देखिए एक सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि जिसके बेटे नहीं हैं वो क्या करें, तो जी बेटे नहीं हैं, अगर बेटियां हैं तो भी आप ये व्रत जरूर करें, क्योंकि बेटा बेटी सब बराबर होता है, संतान होनी चाहिए। इसके बाद हमने एक प्लेट में अनाज रख दिया है, आप चाहे सीधा जमीन पर अनाज रख सकते हैं या आप प्लेट कटोरी में रख सकते हैं। अब हम वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर देंगे। तो गणेश जी का पूजन भी फोटो में ही कर लेंगे, गणेश जी फोटो में ही हैं तो वहीं पर गणेश जी को तिलक कर देंगे, गणेश जी को भी कलावा समर्पित कर देंगे। अहोई माता को जो हमने दो घड़ रखी है, दो घड़ को, शाहू माता को, सभी को हम तिलक करेंगे, अक्षत समर्पित करेंगे। उसके बाद हम भोग के रूप में कोई भी पूड़े पूरी जो भी आपके यहाँ बनाए जाते हैं वो समर्पित कर देंगे। अगर पूड़े पूरी नहीं बनाते तो आप पताशे या कोई मिठाई समर्पित कर सकते हैं। साथ में ही हमें ऋतु फल समर्पित करना होता है तो कोई भी हरा फल आप समर्पित कर सकते हैं। सिंघाड़े हमारे यहाँ पर समर्पित किए जाते हैं तो यहाँ पर सिंघाड़े समर्पित कर देंगे। और जो भी चीज़ आप भोग में समर्पित करें ना, वो ये जो दोघड़ रखी है, जो कमोई रखी है, उनके ऊपर जरूर रखनी है। उसके बाद फिर हमें सासू जी के लिए एक साड़ी निकालनी है। तो यहाँ पर साड़ी या सूट जो भी आपकी सासू जी पहनते हो वो कपड़े आप ले सकते हैं और उनके ऊपर दक्षिणा हमें जरूर रखनी है। तो सासू जी के लिए बायने के रूप में हमने ये साड़ी निकाल ली है। अगर आपकी सासू जी नहीं है तो आप अपनी ननद को या अपनी जिठानी को दे सकते हैं या फिर मंदिर में पंडिताइन को भी आप ये साड़ी बाद में दे सकते हैं। हम एक लोटा जल समर्पित कर देंगे। और देखिए अगर आपके यहाँ पर दिया नहीं जलाया जाता है तो बस इस तरह से सारी चीजें चढ़ाते हैं, फिर कथा सुन लेते हैं यहीं पर और सारी चीजों के ऊपर से जल वार के हमारी पूजा पूर्ण हो जाती है। तो अगर आपके यहाँ दिया नहीं जलाया जाता है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। और अगर आपके यहाँ पर दिया जलाया जाता है तो आप जो ये अनाज की ढेरी आपने लगाई है इसके ऊपर आप दिया जला सकते हैं, देसी घी का दिया आप जला सकते हैं। अगर दिया नहीं जलाया जाता तो इस पार्ट को आप दिए वाले को स्किप कर सकते हैं। बाकी पूजा विधि बिल्कुल सेम रहती है। अभी देखिए हमने सारी चीजें समर्पित कर दी हैं। उसके बाद थोड़े से गेहूं अपने हाथ में लेंगे और अब हम अहोई अष्टमी व्रत कथा सुनेंगे। तो व्रत कथा कभी भी खाली हाथ नहीं सुनी जाती है, इसलिए हाथ में आप अनाज के दाने जरूर ले लें। कथा सुनने के बाद जो आपने हाथ में अनाज के दाने लिए हैं ये हम गणेश जी को, अहोई माता को समर्पित कर देंगे और जो जल का लोटा है जल के लोटे में भी हम ये दाने डाल देंगे। तो इस तरह से हमारी जो कथा है वो पूर्ण हो जाएगी। कथा का वीडियो मैंने चैनल पर अलग से डाल दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। कथा सुनने के बाद थोड़ा सा जल हम अपने हाथ में लेंगे और सारी चीजें जो भी हैं इनके ऊपर से इस तरह से हम वार देंगे। तो दो बार इस तरह से हम ये सारी चीजें वार देंगे। अब हमारी पूजा हो गई है। जल का जो लोटा है ये हम सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे।
और ये कथा सुनने के बाद जो हमने साड़ी ली है और जो भी हमने भोग यहाँ पर चढ़ाया है वो सभी हम अपनी सासू जी को दे देते हैं। और जो हमने फल चढ़ाए हैं ना, हमारे यहाँ पर तो ये सासू जी को ही दे देते हैं, लेकिन किसी किसी के यहाँ पर गाय को खिला देते हैं। तो अगर आपको गाय मिल जाए तो आप ये गाय को ज़रूर खिलाएं और अगर आपके आसपास कोई गाय मिल जाए तो इस दिन आप गाय को चारा भी ज़रूर ज़रूर खिलाएं, क्योंकि गाय जो है वो अहोई माता की बहन है, इसलिए हो सके तो गाय को भी आप कुछ ना कुछ ज़रूर खिलाएं। और जो ये अनाज है ये दान कर देते हैं। और जो हमने कमोई रखी है ना, ये मैंने बताया कि दिवाली तक रखी रहेंगी, कैलेंडर यहीं लगा रहेगा। तो किसी के यहाँ पर छोटी दिवाली के दिन, किसी के यहाँ बड़ी दिवाली और किसी के यहाँ भाई दूज पर ये जो दोघड़ है इसको उठाया जाता है। और देखिए, अगर आप पूरे दिन का व्रत करते हैं तो रात को ये जो जल का लोटा है, अभी तो सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे, रात को दोबारा इसको जल से भर के हमें तारों को अर्घ देना है। तो रात को भी हमें जो ये लोटा हमने लिया है इसी से तारों को अर्घ देना है, दोबारा इसे जल से भर लीजिएगा। जो हमने दोघड़ रखी है उसको हमें नहीं हिलाना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम अहोई अष्टमी व्रत की पूजा करते हैं। और देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अहोई अष्टमी का व्रत दो तरह से किया जाता है। किसी किसी के यहाँ पर आधे दिन का व्रत किया जाता है, यानी दिन में कथा सुन के और अहोई अष्टमी माता का पूजन करके व्रत का पारण कर लिया जाता है। और किसी किसी के यहाँ पर पूरे दिन का व्रत किया जाता है और रात को तारों को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है। तो आपके यहाँ जैसी भी परंपरा हो उस हिसाब से आप ये व्रत कर सकते हैं। अहोई अष्टमी व्रत के दिन सिलाई, कढ़ाई, बुनाई नहीं की जाती है, कोई चीज़ काटते नहीं है, साथ ही कोई चीज़ खोदनी नहीं होती, मिट्टी वगैरह को खोदना नहीं होता। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, कटाई या मिट्टी की खुदाई ये इस दिन नहीं की जाती है। तो इन बातों का हमें ध्यान रखना है। और देखिए, पहले के लोगों में परंपरा थी कि बेटे की माँ अहोई अष्टमी का व्रत करती थी, लेकिन अभी के टाइम में बेटा बेटी सब बराबर हैं, तो संतान होनी चाहिए, चाहे आपके बेटा हो चाहे बेटी हो, आप अहोई अष्टमी का व्रत जरूर जरूर करें। और अगर आपकी संतान अभी नहीं है तो अहोई अष्टमी माता से संतान की प्राप्ति के लिए आप ये व्रत और पूजन जरूर करें। यानी सभी महिलाओं को अहोई अष्टमी का व्रत पूजन करना चाहिए। और जो ये शाहू माता की जो माला है, अगर आपके यहाँ पर ये माला है तो आप ये माला जरूर पूजा में शामिल करें, इनको जरूर इनकी पूजा करें। लेकिन अगर ये माला नहीं है तो कोई बात नहीं, बगैर इस माला के भी आप पूजा कर सकते हैं। और अहोई अष्टमी व्रत में कथा सुनना अनिवार्य होता है, तो कथा आप जरूर सुनिएगा। कथा का वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। फ्रेंड्स, आपको ये अहोई अष्टमी की सरल और पारंपरिक विधि कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो, तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय अहोई अष्टमी माता, राधे राधे।